नमस्कार न्यूजुरू में आप सभी का स्वागत है देश में आजकल धार्मिक आधार पर एकजुट होने के आहवान खूब किये जा रहे हैं उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योग्या इतनाथ ने हाल ही में हिंदूों से एकजुट रहने का आहवान करते हुए कहा था क कि बटेंगे तो कटेंगे अब भारत को हिंदू रास्ट्र पताते हुए रास्ट्री स्विम सेवक संग के प्रमुक मोहन भागवत ने कहा है कि भाषाई जातिये और छेत्री विवादों को मिटा कर हिंदू समाज को अपनी सुरक्षा के लिए एकजुट होना होगा लेकिन उनकी हट्टिपणी एयम प्रमुक असदुदीन ओवैसी को चुप गई है उन्होंने कहा है कि भारत में ना हिंदूओं को मुसलमानों से खत्रा है ना ही मुसलमानों को हिंदूओं से खत्रा है और अब बता दें कि आरसेस प्रमुक मोहन भागवत ने गजशब्ता अपनी जिरायस्थान प्रवास के दौरान कारक्रमों करते हैं कि कहा कि हम एहां प्राचीन काल से रह रहे हैं भले ही हिंदू शब्द बाद में आया बहीं हr उन्हेंने कहा है कि चीन से भारत को खत्रा है लेकिन मोहन भागवथ उसकी बात नहीं करेंगे हैद्राबाश से 27 ओ वेसी ने साथ ही वक्ष विध्यकों ले कर साइयों को है वो किस से है नरेंदर मोडी और मोहन वगवत से खत्रा है हमको खत्रा तुम से है और मोहन वगवत सुनो चीन भारत की 2000 स्क्वेर किलो मीटर पर खब्जा करके बैट गया और मोडी और मोडी अमरीका का सफर करते है 2000 स्क्वेर किलो मीटर पर चीन कब्जा करके बैटावा है डेम चाक डेम साक में मोहन वगवत आप भी चीन से डरते हैं क्या चीन से खत्रा है मगर मोहन वगवत हिंदूों को खत्रा है अब चीन खब्जा करके बैठा है उसकी बात नहीं करेंगे चीन पूरे भारत के अत्राफ के मुमालिक में बैठा हुआ है मोहन बगवत नहीं बोलेंगे मेरे भाई मोडी ने हिंदूओं को तकलीफ दी मोडी ने मुसल्मानों को तकलीफ दी मोडी ने दलितों को आदिवासियों को अबीसी को तकलीफ दी बताओ दस साल में मोडी ने इन तमाम नौजवानों को कोई रोजगार दिया नोकरी दी लाक होडो नौजवान बेरोजगार उनका मुकदर बन चुका है मगर मोडी आके क्या बोलती है जारकण में जाकर बोलती है यहां पर पापुलेशन बदल रहा है अरे मोडी नौकरी दो चीन को भगाओ एकानमी को रिवाइब करो मगर कुछ नहीं मोहन बगवत कह रहे हिंदूआं को खत्रा मेरे मेरे अजीज दोस्तों और बुजरुगों ये एक मजाख मोहन भगवत भारत की एक सो तीस कोड़ जनता से कर रहे हैं मेरे अजीज दोस्तों और बुजरुगों वफ का खानून बनाया गया बिल लाया गया और खानून में जब मैं वफ चुरकुट कई बीजेपी आरसस के इनके सो काल इंटेलेक्चुल्स ये बोलते नहीं वफ वोट जहां पे बोला डिकलियर कर देता वफ की प्रापर्टी अरे दीवानों वफ बोल्ट किसी की प्रापर्टी को वफ देकलियर नहीं कर सकता मुझे कोई बीजेपी के अमपी पार्लिमंट पे बोले अरे नए ओएसी आपके मुसल्मान खेत में जाके सूर फातिया पढ़ लेते आपके मुसल्मान कहीं पर नमास पढ़ लेते और बड़ी अकलमंद है लगता है आपने बड़ी गहरी सोच से इस बात को का बोले हाँ मैं पढ़ता हूँ मैंने कहा एक बास सुनो भारत की पार्लिमंट में जब नमास का वक्त होगा मैं भी जाके पढ़ लो हूँ तो क्या मेरी प्रापर्टी हो जाती वफ की वह मैं किसी की प्रापर्टी जाइदाद लेकर वक्त नहीं कर सकता नरेंदर मोडी अब क्या कर रहे है इस बिल में मोडी ये कह रहे हैं कि वक्त में वक्त बायूजर है ये बिल ये लाकर कह रहे हैं कि वक्त बायूजर खतम हो जाएगा मतलब ये है कि खबरस्तान है एदगा है मस्जिदें तीन सो साल पुरानी है दरगाएं है इसका कोई डाकुमेंट नहीं है तो मोडी कह रहे कि वखबा यूजर खतम कर दिया जाएगा जब मैं यह कहा कि वखबा यूजर खतम करके मुसल्मानों की जाइदादों को मस्जिदों को, खानखाओं को, दरगाओं को मस्जिदों को, खबरस्तानों को छीनने की साधी चो रही है तो लोग मेरी बात का यकीन नहीं कर रहे थे मैं मिसाल देकर समझा रहा हूँ आज से चार दस बारा दिन पहले गुजराच सोमनाथ में गुजरात सोमनात्य में एक दरगा शरीफ है दरगा का नाम हाजी मंग्रोली शाह ये बारा सो साल पुरानी दरगा है और वहाँ पर हज़रत माई पीर की मस्जिद है सन सैंतालीस में डाक्यूमेंट में लिखा गया कि गौर्वर्मेंट क्योंकि उस वक्त जुनागड के बादेशा ने ये जायदाद दी थी अंग्रेश चले गए तो अंग्रेश जाने के बाद हुकुमरान जुनागड के बादेशा थे तो हुकुमत हिंद हो गई उसमें लिखा गया गौर्मेंट प्रापटी मगर यूजर इस मुसलमान दरगा है, खबरसतान और 47 में लिखा गया 2014 स्प्टमबर में कलेक्टर ने कहा कि प्रापटी काग में जो लिखा गया 75 साल पहले उख autoσα गलत है कलेक्टर ने मुसल्मानों को नोटिस दी और कहा कि आओ मुसल्मानों ने कहा हमको टाइम दो हम डाक्यूमेंट बताएंगे उसके बाद मामला वर्फ ट्राइबिनल गया वर्फ ट्राइबिनल मामला सुन रहा था तो कलेक्टर ने सुबा सुबा तारीख आपको बता रहा हूं चेक कर लीजिए कलेक्टर वहां के मुखामी कलेक्टर ने 27 तारीख को 27 सप्टेंबर 28 सप्टेंबर को सुबा पांच बजे बुल्डोजर लाकर रात में कमेटी के लोगों को बाच्चीत करने के बहाने बुला का गिरफतार करके 1200 साल पुरानी दर्गा और मस्जिदों को खबरस्तान को शहीद कर दिया ये पावर कलेक्टर को मिल रहा है इस बिल में होश मियाँ मुसल्मानों जो मुसल्मान मोडी केस लाइवे बिल की ताईद कर रहे मैंने अपने तखरीर में कहा था कि जब तुमारे बाप दादाओं की खबरों को मिस्मार कर दिया जाएगा तब तुमको तकलीफ होगी आज हम देख रहें कि सोमनात में हाजी मंगरोल शाह की 1200 साल की दर्गा को जबके सुप्रीम कोट ने फैसला दिया था कि किसी भी जगा पर डेमालिशन नहीं होगा मगर उसकी खिलाफ पर जी कर दी गई ये वफ का बिल जो मोडी ला रहें वख बाई उजर खतम करके मस्जिदों को अब आप से जाक अगर कोई पूछेगा कि दिल्ली की जामा मस्जिद का कागस लाओ दिल्ली की जामा मस्जिद का कागस कहां से मिलेगा पारलिमेंट के साम में मस्जिद है उसका कागस नहीं मिलेगा हैदराबाद की मक्का मस्जिद है उसका कागस नहीं मिलेगा तो मोडी चाते कि जिस तरह गुजरात में 1200 साल पुरानी हाजी मंगरोल शाह की दरगा को शहीद कर दिया गया मिस्मार कर दिया गया मस्जिदों के साथ वही हाल पूरे भारत में अगर ये बिल बंद कानून बनता है तो करना चाहते हैं आप बताओ वगबोर्ड में गैर मुसलिम को क्यों मेंबर बनाना चाहते हैं मोडी इसलिए बनाना चाहते है कि जब वगबोर्ड में गार्मेंट अपाइंट करेगी गैर मुसलिम को तो वगबोर्ड को किसी भी प्रापटी को पांच साल के लिए डारेक्ट मैनेजमेंट में लेने का अख्तियार है तो मोडी चाहते हैं कि डारेक्ट मैनेजमेंट के नाम पर लेकर मुसल्मानों से उन तमाम जाइदादों को च्छीन लिया जाए वफ की जाइदाद हमारे बुजरगाँ की गारे खुन पसीने की कमाई है गौर्मेंट ने हमको नहीं दिया मोडी चाहते हैं उसको च्छीन लिया जाए वफ बोर्ड में कलेक्टर को पावर दे रहें के कलेक्टर अगर बोलेगा इसमें डिस्प्यूट है तो कलेक्टर डिस्प्यूट के नाम पर वफ से निकाल देगा ता वक्ते वो इंकौरी मुकमल नहीं करेगा बताओ मेरे अजीज़ दोस्तों और बुजर्गों इसमें कहा गया बिल में के हर वक्त प्रापटी को अपने हिसाबाद किताबाद क्यक के जरीय देना पड़ेगा सुन्लो मदर से चलाने वालो सुन्लो दरगाहों के मतवली सुन्लो वक्त प्रापटी के जिम्मेदारो ये जो बिल का प्रोविजन है के हिसाब तुमने बराबर नहीं दिया कहे कर तुम पर जूटे लगा कर तुमको जेल को बिजा दिया जाएगा वक्त की जाइदाद बचाने का नाम मोडी ले रहे अब माजूदा खानून ये कहता है कि अगर किसी को कोई बिएकर वक्त की जाइदाद को बेशता है तो उसको गलती से जूटे तरीके से दो साल की सदा नरेंदर मोडी बोल रहे नो टू यर्स अनली स्वीट सिक्स मॉंस दो साल नहीं छे माईने अभी नान बेलेबल है फर्स मेडिस्टेट के साम में जाना चाहिए मोडी करे नथिंग डूइंग बेलेबल तुम जाइदाद बेचो जाइदाद फूग दो मैं हूना तुम को बेल देने वाला मेरे भाई एक एक चीज लिमिटेशन एक अच्छा ये बीजेपी के लोग बोलते ये वखबा यूजर नहीं है सिब मुसल्मानों में है तुम को बता रहा हो तुम हिंदू ला की किताब लिखने वाले का नाम बीके मुकरजी है बीके मुकरजी की किताब पढ़ो उसमें लिखावा है के हिंदू धरम में भी वखबा यूजर है हिंदू धरम में बीके मुकरजी की किताब खानून की किताब है ओडिसा के हिंदू एंडोमेंट बोट में बायू सेज लिखावा है आंधरा के तेमिनलादू के तेलंगाना के इंडोम हिंदु एंडमन बोर्ट में लिखावा है और संगी लोग बोलते नहीं नहीं काली इसलाम में हैं मुसल्मानों में हैं अरे तेरे कान में फूल होगा हमारे कान में फूल नहीं हैं तेरे दिमाग पर परदा पड़ा होगा हमारे दिमाग पर नहीं हैं लिमीटेशन पीरियड है कोई भी वफ की प्रापटी पर लिमिटेशन खानून अप्लाई नहीं होता मोडी बोल रहे अप्लाई होंगा हिंदू एंडोमेंट बोड सक्षण 123 तेलंगाना का पड़ो लिमिटेशन एक्ट विल नॉट अप्लाई अंटेलंगाना हिंदू चैरिटिबल एंडोमेंट बोड मर मोडी वो रहे हैं लिमिटेशन एक्ट अप्लाई होगा क्यों अप्लाई होगा क्योंकि जो बारा साल से किसी वफ की जाइदाद पर खाबिस है तो मोडी उसको मालिक बनाना चाहते है और नरेंदर मोडी मुंबई में जो मुंबई की सबसे उन्ची बिल्डिंग है सबसे उन्ची बिल्डिंग है सबसे उन्ची बिल्डिंग है वो एक यतीम खाने पर बनाया गया था वफ के यतीम खाने पर बनाया गया था 21 कोड उपिये दे कर उसने खरीद लिया और आज लोग बोलते के उसकी बिल्डिंग की खीमत खरीब 2000 कोड के पंदरा सो कोड की है तो मोडी उसके बेटे की शादी में गए थे गए थे तो मोडी बोले मैं शादी में गया तो दूले के बाप को तवफा देना है ये चानून लेकर आउंगा जाइदादे छीनने के लिए नरंडर मोडी इस तरह का गलत ओ गानून दा रहें नरंडर मोडी आपको इसलाम से इतनी नफृत क्यूं है आपको मसجिदों से कानकाओं से नफृत क्यूं है तब ही तो आप इस तरह का गलत बिल पार्लिमेंट में लाए हैं अरे वखभोर्ट को ताक्त दो तो जो खाबिस लोग है उनको निकालने का पावर दो समरी एविक्षण पावर्इ जो हिंदू इंडु मेंडु में में हिंदू एंडो मेंड बोर्ड के कमिशनर के पास पावर है कि किसी भी प्रापटी को निकाबिस को निकाल कर फेक सकते हैं किराया बढ़ाने का पावर दो मगर मोडी नहीं देना चाहती है मेरे भाई होश्यार और चोकन ना रहिए आल इंडिया मुस्लिम पर सल्ला बोर्ड अगर आप से कहेगा हम से कहेगा किस बिल के खिलाफ हम को इतजाज करना है तो क्या आप पुरमन इतजाज के लिए तैयार हैं आप इतजाज के लिए तैयार हैं हाथ उठा कर बताईए क्या आप इतजाज के लिए तैयार हैं और नारो लगाईए मेरे साथ ताके मोडी को मा नहारे इस बिलकुम रिजट करते नारे तक्बीर नारे तक्बीर मेरे अजीज दोस्तों और मुझरों एक और एहम बाद जो मैं आप से करना चाह रहा था अभी खतम नहीं हुआ कहां जा रहे बाइटो अभी नई घर से फोन आया कहते जल्दी आते नहीं आते तो नुब आ रहे भाग रहे नहीं नहीं है ना चिछा फोन नहीं नहीं आया भी तो जाके थोड़ा सुन लो दिल का मामला है मैं एक और एहम बात आपके साम में करना चाह रहा था जो कुछ फलस्तीन में हो रहा है एक साल कल हो जाएगा एक साल कल हो जाएगा 40 हजार से जायद फलस्तीनियों का खतल बिन्यमिन यतिन्याओ की हुकूमत ने किया जिसमें से 10 हजार बच्चे हैं मासूम जिसमें से 12 हजार के खरीब खवातीन है और इन 40 हजार को छोड़ कर 10 हजार लोग बिल्डिंगों के नीची अभी है बिल्डिंग्स के नीची हैं लोग मेरे भाई ये क्यों इनको मारा जा रहा है इसलिए फलस्तीनियों को मारा जा रहा है इसलिए के वो मस्जिद अक्साल खुच शुच शरीफ की बायतुल मुकद्द मस्जिद अक्सा की तहाफुस के लिए खड़े हुए है वो कहरें के हल खुच हमारा है को आजाद करा कर रखेंगे इसलिए बिन्यमिन यतिन्याहों की जालिम हुकूमत ने इन गरीबों को मस्जिद अक्सा की बाजियाबी के लिए बैतुल मुकद्द की बाजियाबी के लिए 75 साल से लड़ रहे एक साल में 40 हदार से ज्यादा फलस्टीनी मुसल्मानों का गतल आम इस शेयतान बिन्यमिन यतिन्याहों ने किया मेरे भाई जो कोई भी मस्जिद अक्सा के लिए उठ रहा है उसको मारा जा रहा है खतल कर दिया जा रहा है याद रखो ये मसला सिर्फ सुन्नी शिया का मसला नहीं है ये मसला मुसल्मानों का मसला है ये मसला सिर्फ मुसल्मानों का नहीं है अगर आप भी लेना चाहते हैं देश-दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाए ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके